नमस्कार दोस्तों, जैसा कि हमने अपने पिछले वीडियो में सप्ताह सिद्धांत के सात सूत्रों के बारे में बताया था और उसमें उल्लेख सर्वप्रथम हमने राजा का किया था। आज हम उल्लेख करते हैं इसी के दूसरे आमत्य। आमत्य क्या है दोस्तों? कौटिल्य यानी चाणक्य के अनुसार आमत्य का मतलब मंत्री और प्रशासनिक अधिकारी दोनों समाहित हैं। आमत्य राज्य का राजा के बाद दूसरा सबसे महत्वपूर्ण अंग होता है, जिसको नियुक्ति करते समय राजा को उसी व्यक्ति का चयन करना चाहिए जो धर्म, अर्थ, काम और भय द्वारा परीक्षित हो और उसकी कार्य क्षमता के अनुसार उसको कार्यभार सौंपा जाना चाहिए। दोस्तों, इसी कड़ी में हम आगे बढ़ते हैं और चर्चा करते हैं जनपद की। कौटिल्य ने राज्य के तीसरे अंग के रूप में जनपद को स्वीकार किया। जनपद का अर्थ क्या होता है दोस्तों? जनपद का अर्थ होता है जनयुक्त भूमि। आधुनिक राज्य की जनपद की परिभाषा में जनसंख्या और भूभाग को अनिवार्य रूप से शामिल किया जाता है, लेकिन कौटिल्य ने इन दोनों के मिश्रण को ही जनपद की संज्ञा दी है। कौटिल्य का मत जनपद के संगठन के संबंध में कौटिल्य का जो विचार था वो यह था कि 800 गांवों के बीच में एक स्थानिक, 400 गांवों के समूह में एक द्रोणमुख, 200 गांवों के बीच में एक स्थानिक, 400 गांवों के समूह में एक द्रोणमुख, 200 गांवों के बीच में एक सार्वत्रिक और 10 गांवों के समूह में संग्रहण नामक स्थानों की विशेष रूप से स्थापना होनी चाहिए। कौटिल्य ने जनपद के रूप में जिन गुणों का उल्लेख किया है वे हैं कि जनपद की स्थापना ऐसी होनी चाहिए कि जिसके बीच में तथा सीमांतों में किले बने हों, जिसमें अन्न पैदा होता हो, जिसमें विपत्ति के समय वन पर्वतों के द्वारा आत्मरक्षा की जा सके, जिसमें थोड़े श्रम से ही अधिक धान्य पैदा हो सके, जो नदी, तालाब, वन, खानों से युक्त हो, जहां के किसान बड़े मेहनती हों और जहां प्रेमी एवं शुद्ध स्वभाव वाले लोग बसते हैं। इन गुणों से युक्त देश को जनपद संपन्न कहा जाता है। दोस्तों, ऐसी ही आगे की जो चर्चाएं हैं हम वीडियो के रूप में करते रहेंगे। जय हिंद।